हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है TEST सीरीज शुरू हो चुका है और ये TEST सीरीज रोज़ सुबह साढ़े पाँच बजे लाइव चलता है। तो रोज़ सुबह साढ़े पाँच बजे लाइव आप हमसे जोड़ के अपना TEST दे सकते हैं। और आज की इस वीडियो में सभी विषयों से तीस महत्वपूर्ण OBJECTIVE प्रश्न लिया गया है और ये जो तीस OBJECTIVE प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और लास्ट में आप हमें कॉमेंट करके बताइएगा कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि लाल सेना का गठन किसने किया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लाल सेना का गठन किसने किया। ए ऑप्शन है कार्ल मार्क्स ने, बी ऑप्शन है स्टालिन ने, सी ऑप्शन है ट्रॉट्स्की ने, डी ऑप्शन है न्यूटन ने। तो यहाँ पर आपको बताना है कि लाल सेना का गठन किसने किया। तो लाल सेना का गठन ट्रॉट्स्की ने किया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि गुणवाचक विशेषण निम्न में से कौन सा है। इसमें से आपको बताना है कि गुणवाचक विशेषण कौन सा है। ए ऑप्शन है तीन किलो, बी ऑप्शन है चार, सी ऑप्शन है अधिक, डी ऑप्शन है अच्छा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गुणवाचक विशेषण निम्न में से कौन सा है। तो जो ये अच्छा शब्द है ये क्या है, गुणवाचक विशेषण है। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है। ए ऑप्शन है पचास से साठ बार, बी ऑप्शन है बहत्तर से पचहत्तर बार, सी ऑप्शन है सौ से एक सौ बीस बार, डी ऑप्शन है अस्सी से नब्बे बार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है। तो बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कता है, इसे आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तीस OBJECTIVE प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और लास्ट में आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ है, और साथ में प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि बिंदु दो तीन की दूरी मूल बिंदु से कितनी होगी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे प्रश्न है कि बिंदु दो तीन की दूरी मूल बिंदु से कितनी होगी। तो मूल बिंदु से दूरी का सूत्र क्या होता है, तो under root x square plus क्या होता है, वाई स्क्वायर होता है। यहाँ पे आप एक्स का मान रख दीजिए और यहाँ पे वाई का मान रख दीजिए, आपका आंसर निकल आएगा। तो ये बिंदु है जो इसका पहला निर्देशांक होता है वो एक्स का होता है और जो दूसरा निर्देशांक होता है वो वाई का होता है। यानी यहाँ पे एक्स का मान दो है और वाई का मान कितना है, यहाँ पे तीन है। बस इसमें आपको क्या रख कर देना है, रखना है। तो यहाँ पे अंडर रूट है तो अंडर रूट, और यहाँ पे देखिए X का मान कितना है तो x का मान दो है तो यहाँ पर लिख दीजिए दो और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए, प्लस है तो प्लस, y का मान कितना है तीन है तो यहाँ पे लिख देंगे तीन और इसका स्क्वायर है तो क्या कर देंगे स्क्वायर कर देंगे, रूट है तो रूट, दो का स्क्वायर कितना होगा चार और तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, चार और नौ को क्या करना है जोड़ देना है, तो चार और नौ जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा तेरह हो जाएगा, अंडर रूट तेरह। तो यहाँ पे देखिए बिंदु दो तीन की दूरी मूल बिंदु से कितना होगा तो अंडर रूट तेरह होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र नागरिकों को देता है। ए ऑप्शन है समान अवसर, बी ऑप्शन है असमान अवसर, सी ऑप्शन है क्षणिक अवसर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है पांच नंबर कि लोकतंत्र नागरिकों को देता है, तो जो लोकतंत्र होता है वो नागरिकों को समान अवसर देता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि वचन कितने प्रकार के होते हैं। ये हिंदी का क्वेश्चन है कि वचन कितने प्रकार के होते हैं। ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वचन कितने प्रकार के होते हैं, तो वचन दो प्रकार के होते हैं हिंदी में, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा, एक वचन और बहुवचन, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। और वचन कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन, तो एक वचन और बहुवचन, ये हिंदी में होता है, तो इसे आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है। ए ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल, बी ऑप्शन है सिट्रिक अम्ल, सी ऑप्शन है एसिटिक अम्ल, डी ऑप्शन है मेथेनोइक अम्ल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है, तो दूध दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। और खट्टे फलों में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, जैसे नींबू संतरा हो गया, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न संस्कृत का है कि महान से भी महान क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि महान से भी महान क्या है। ए ऑप्शन है आत्मा, बी ऑप्शन है देवता, सी ऑप्शन है ऋषि, डी ऑप्शन है दानव। तो यहाँ पे आपको बताना है कि महान से भी महान क्या है, तो महान से भी महान क्या है, आत्मा है। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और लास्ट में आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर।
नौ नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि निम्न में से कौन कॉट थीटा के बराबर होगा। इसमें से आपको बताना है कि कौन कॉट थीटा के बराबर होता है। तो कॉट थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? तो कॉट थीटा का फॉर्मूला होता है, ये होता है कॉस थीटा बटा साइन थीटा। ये क्या होता है? कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? तो कॉस थीटा बटा साइन थीटा होता है। यानी यहाँ इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा, यहाँ पे सही हो जाएगा। इस प्रश्न में रहा था कि टेन थीटा किसके बराबर होता है, तो टेन थीटा किसके बराबर होता है? तो ये साइन थीटा बटा कॉस थीटा के बराबर होता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। लेकिन यहाँ पे कॉट थीटा का पूछा है तो कॉट थीटा किसके बराबर होता है? तो कॉस थीटा बटा साइन थीटा के बराबर होता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस किस दिन को मनाया जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस किस दिन को मनाया जाता है। ए ऑप्शन है पांच जून को, बी ऑप्शन है बाईस अप्रैल को, सी ऑप्शन है सोलह सितंबर को, डी ऑप्शन है तीन दिसंबर को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस किस दिन को मनाया जाता है, तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं। ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है पांच। तो यहाँ पर आपको बताना है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं, तो विशेषण के मुख्यतः चार भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है। ए ऑप्शन है अमोनिया, बी ऑप्शन है नाइट्रोजन, सी ऑप्शन है ऑक्सीजन, डी ऑप्शन है हाइड्रोजन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है, तो नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि अशांति मानवता का क्या कर रहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अशांति मानवता की क्या कर रही है। ए ऑप्शन है उन्नति, बी ऑप्शन है विनाश, सी ऑप्शन है ऊपर, डी ऑप्शन है नीचे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो अशांति है वो मानवता की क्या कर रही है, तो विनाश कर रही है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर।
चौदह नंबर प्रश्न है कि आंकड़े, जो ये आंकड़ा दिया है इसका क्या निकालना है, आंकड़े का परिसर निकाले। जो ये आंकड़ा दिया है इसका क्या निकालना है, तो परिसर निकालना है। तो परिसर का फॉर्मूला क्या होता है, तो बड़ी संख्या में से क्या किया जाता है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या क्या कर लिया जाता है, घटा लिया जाता है, और जो आता है वही इसका क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। ये परिसर का फॉर्मूला होता है। तो इसमें देखना पड़ेगा कि सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो इसमें सबसे बड़ी संख्या सात है, तो यहाँ पे लिख देंगे सात और माइनस। अब आपको सबसे छोटी संख्या देखना है, तो सबसे छोटी संख्या इसमें क्या है, दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो, और इसको क्या कर लेंगे, घटा लेंगे, और घटाने के बाद जो भी आएगा वही हमारा क्या होगा, परिसर होगा। तो सात में से दो जाएगा, कितना बचेगा, पांच निकलेगा, पांच हमारा क्या होगा, परिसर होगा। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है। समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि काला हीरा किसे कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि काला हीरा किसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है ग्रेफाइट को, बी ऑप्शन है ग्रीस को, सी ऑप्शन है कोयला को, डी ऑप्शन है मोबिल को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि काला हीरा किसे कहा जाता है। तो जो काला हीरा होता है उसे कोयला को हम लोग क्या कहते हैं, काला हीरा कहते हैं। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो कोयला होता है ये अधातु होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि आविन्यो किस नदी के किनारे स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो आविन्यो है ये किस नदी के किनारे स्थित है। ए ऑप्शन है सोन नदी के, बी ऑप्शन है रोन नदी के, सी ऑप्शन है झेलम नदी के, डी ऑप्शन है माइसन नदी के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आविन्यो किस नदी के किनारे स्थित है, तो रोन नदी के किनारे स्थित है। इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न की आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। ए ऑप्शन है हर्ट्ज, बी ऑप्शन है धारा, सी ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र, डी ऑप्शन है बल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। तो आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्ट्ज होता है, इसे आपको याद रखना है। और हर्ट्ज को किससे सूचित किया जाता है, तो एच जेड से सूचित किया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, हर्ट्ज होता है। और धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है, तो टेस्ला होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और बल का एसआई मात्रक क्या होता है, तो न्यूटन होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न कि कर्ण किस प्रांत का राजा था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कर्ण किस प्रांत का राजा था। ए ऑप्शन है अंग देश का, बी ऑप्शन है मगध का, सी ऑप्शन है मिथिला का, डी ऑप्शन है काशी का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कर्ण किस प्रांत का राजा था। तो जो कर्ण था वो अंग प्रांत का राजा था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कर्ण किसके पुत्र थे, तो कुंती के पुत्र थे, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि समीकरण निकाय दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पाँच, चार एक्स प्लस छः वाई बराबर नौ का आलेख कैसा होगा। यहाँ पे दो समीकरण दिया है, एक समीकरण ये दिया है और एक समीकरण ये दिया है, दो समीकरण दिया है और बोल रहा है कि इसका आलेख कैसा होगा। तो सबसे पहले हमको ए वन बटा ए टू पे तुलना करके निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए जो ये पहला समीकरण में जो x में गुणा करेगा वो ए वन होगा और जो y में गुणा करेगा वो बी वन होगा और जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होगा वो सी वन होगा। दूसरे वाले समीकरण में जो x में गुणा करेगा वो ए टू होगा, जो y में गुणा करेगा वो बी टू होगा, जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होगा वो सी टू होगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ए वन कितना है तो दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो बटा ए टू कितना है तो यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे लिख देंगे चार। अगर कट रहा है तो कटा दीजिए, दो एकम दो, दो दूना चार, यानी एक बटा दो आ गया। फिर यहाँ पे देखिए बी वन बटा अब बी टू निकालेंगे तो यहाँ पे देखिए बी वन का मान कितना है तीन है, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन और बी टू का मान कितना है छः है, तो यहाँ पे लिख देंगे छः। कट रहा है तो कटा दीजिए, एक तीन एकम तीन, तीन दूना छः, यानी यहाँ पे भी कितना आ गया एक बटा दो, यानी ये दोनों बराबर आ रहा है। तो फिर हमें तीसरा भी निकालना पड़ेगा सी वन बटा सी टू। तो सी वन का मान यहाँ पे कितना है पाँच है, तो यहाँ पे लिख दीजिए पाँच और सी टू का मान कितना है नौ। तो यहाँ पे देखिए अब ये कट नहीं रहा है, यहाँ पे कितना आ गया पाँच बटा नौ आ गया, दो बराबर है और तीसरा यहाँ पे बराबर नहीं है, यानी ये ऐसा कंडीशन बन रहा है कि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के और बराबर नहीं है क्या सी वन बटा सी टू के। तो इसका आलेख कैसा होता है, समानांतर होता है और इसका कितना हल होता है तो एक भी हल नहीं होता है, जीरो हल होता है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो इस समीकरण निकाय का आलेख कैसा होगा तो समानांतर होगा, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न भी आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न की टेहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि टेहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है। ए ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, बी ऑप्शन है उत्तराखंड में, सी ऑप्शन है राजस्थान में, डी ऑप्शन है मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि टेहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है, तो उत्तराखंड में किया गया है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर।
इक्कीस नंबर प्रश्न है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है। ए ऑप्शन है देवनागरी लिपि में, बी ऑप्शन है रोमन लिपि में, सी ऑप्शन है गुरुमुखी लिपि में, डी ऑप्शन है ब्राह्मी लिपि में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है। तो जो हिंदी होती है ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो अंग्रेजी हम लोग लिखते हैं वे किस लिपि में लिखते हैं, तो वो रोमन लिपि में लिखते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। और जो पंजाबी लिखा जाता है वो गुरुमुखी लिपि में लिखा जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न कैसी होती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सूर्य में ऊर्जा कैसे उत्पन्न होती है। ए ऑप्शन है आयनन से, बी ऑप्शन है ऑक्सीजन से, सी ऑप्शन है नाभिकीय संलयन से, डी ऑप्शन है नाभिकीय विखंडन से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न कैसे होती है, तो नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है, इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि आलसी पुरुष कितने थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि आलसी पुरुष कितने थे। ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है पांच। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आलसी पुरुष कितने थे, तो आलसी पुरुष चार थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन कॉसेक थीटा के बराबर है। इसमें से आपको बताना है कि कौन कॉसेक थीटा का बराबर है, ये आपको यहाँ पे बताना है कि कौन कॉसेक थीटा का बराबर होता है। तो कॉसेक थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, तो एक बटा साइन थीटा होता है, ये आपको याद रखना है। तो कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है, तो एक बटा साइन थीटा के बराबर होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि हरित क्रांति का प्रमुख उपज क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हरित क्रांति का प्रमुख उपज क्या है। ए ऑप्शन है गेहूं, बी ऑप्शन है धान, सी ऑप्शन है गन्ना, डी ऑप्शन है कहवा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हरित क्रांति का प्रमुख उपज क्या है, तो गेहूं है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था। ए ऑप्शन है बिहार में, बी ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, सी ऑप्शन है राजस्थान में, डी ऑप्शन है गुजरात में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था। तो जो महात्मा गांधी जी थे इनका जन्म गुजरात में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तीस OBJECTIVE प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा।
और लास्ट में आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि शरीर का तापक्रम कौन नियंत्रित करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शरीर का तापक्रम कौन नियंत्रित करता है। ए ऑप्शन है पिट्यूटरी ग्रंथि, बी ऑप्शन है सेरिबेलम, सी ऑप्शन है स्पाइनल कॉर्ड, डी ऑप्शन है हाइपोथैलेमस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शरीर का तापक्रम कौन नियंत्रित करता है, तो हाइपोथैलेमस करता है। इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि श्रवणबेलगोला स्थान का संबंध किससे है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि श्रवणबेलगोला स्थान का संबंध किससे है। ए ऑप्शन है जैन धर्म से, बी ऑप्शन है बौद्ध धर्म से, सी ऑप्शन है सिख धर्म से, डी ऑप्शन है वैष्णव धर्म से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि श्रवणबेलगोला स्थान का संबंध किससे है, तो ये है जैन धर्म से संबंधित है ये श्रवणबेलगोला, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि कोशिका भित्ति किसमें पाया जाता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कोशिका भित्ति किसमें पाया जाता है। ए ऑप्शन है जंतु कोशिका में, बी ऑप्शन है पादप कोशिका में, सी ऑप्शन है जलीय जीव के कोशिका में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कोशिका भित्ति किसमें पाया जाता है। तो जो कोशिका भित्ति होता है ये पादप यानी पेड़ पौधों की कोशिकाओं में पाया जाता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न था उनतीस नंबर। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि सूखे के लिए जिम्मेवार कारक कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सूखे के लिए जिम्मेवार कारक कौन है। ए ऑप्शन है वर्षा की कमी, बी ऑप्शन है भूकंप, सी ऑप्शन है बाढ़, डी ऑप्शन है ज्वालामुखी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूखे के लिए जिम्मेवार कारक कौन है। तो सूखे के लिए जिम्मेवार कारक वर्षा में कमी है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आप यहाँ पे तीस OBJECTIVE प्रश्न देख चुके हैं और आप हमें कमेंट करके अब बता दीजिए कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। और यहाँ पे देख लीजिए अपना होमवर्क प्रश्न, होमवर्क प्रश्न इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि दूध में लाई गई क्रांति को क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दूध में लाई गई क्रांति को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है हरित क्रांति, बी ऑप्शन है नीली क्रांति, सी ऑप्शन है सफेद क्रांति, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जो भी ऑप्शन इसमें से आपको सही लगे वो आप हमें क्या कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। आपके कमेंट का यहाँ पे इंतजार रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.